चलिए तो good evening all of you. हम लोग भारत के Governor General और वाइसराय की बात कर रहे थे। इस Governor General और वाइसराय के टॉपिक से आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बताया था कि जो मॉडर्न इंडिया हम लोग रिवीजन करते हैं, आधुनिक भारत का रिवीजन करते हैं, तो उसमें पूरा एक बार फ्रीडम स्ट्रगल पढ़ने के बाद एक बार Governor General वाइसराय के अकॉर्डिंग भी आप देखेंगे तो भी जो छोटे छटके जो छोटे छोटे से टॉपिक्स रह जाते हैं वो इन्हीं के साथ कंप्लीट होते चले जाते हैं हमारे। तो ये जो Governor General और वाइसराय के टॉपिक थे, पिछली क्लास में आपको शुरुआत बताया था कि शुरुआत कहाँ से होती है, बंगाल से होती है। बंगाल का पहला गवर्नर कौन था? क्लाइव। और क्लाइव से पहले जब प्लासी का युद्ध हुआ था तो बंगाल में प्रमुख कौन था? ड्रेक था। और वहीं से फिर शुरुआत होती है क्लाइव के बाद फिर वेंसिटार्ट, वेलेस्टर्स, कर्टियर और फिर वॉरेन हेस्टिंग्स आता है। वॉरेन हेस्टिंग्स ने बंगाल में ब्रिटिश साम्राज्य को, ब्रिटिश राज्य को और प्रमुखता से फैलाया। उसके बाद कॉर्नवालिस आता है। कॉर्नवालिस ने थोड़ी मजबूती प्रदान की, लेकिन तब तक ये बंगाल तक ही सीमित थे। लेकिन जब वेलेजली आता है तो वेलेजली ने अचानक से भारत के साम्राज्य को बड़ा कर दिया। वेलेजली का जो शासनकाल था सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच तक, तो उसने सहायक संधि के माध्यम से अंग्रेजों के साम्राज्य को क्या किया, बड़ा कर दिया। फिर उसको मजबूती प्रदान करने के लिए कॉर्नवालिस को दोबारा भेजा गया। कॉर्नवालिस दो बार भारत आया था, एक बार अठारह सौ छियासी से तिरानवे तक, दूसरी बार अठारह सौ पाँच में आया और वहीं गाजीपुर में उसकी मौत हुई और गाजीपुर में ही कॉर्नवालिस का मकबरा बना हुआ है। कॉर्नवालिस के बाद फिर बताए कि मिंटो आता है, मिंटो के बाद फिर हेस्टिंग्स, और हेस्टिंग्स का शासनकाल 10 साल था। और इसी हेस्टिंग्स के समय जो 1813 से 23 तक था, कहा जाता है कि भारत में ब्रिटिश सर्वोच्चता स्थापित हो जाती है। हेस्टिंग्स के पहले अंग्रेज भारत में बाकी शक्तियों के में एक शक्ति थे। जैसे अलग-अलग शक्तियां थी, मराठे थे तो मैसूर थे, तो ये सारी छोटी-छोटी शक्तियां थी, तो उनमें एक शक्ति कौन थे? अंग्रेज थे। लेकिन अब अंग्रेज सर्वप्रमुख शक्ति बन चुके थे। वो किसने बनाया? हेस्टिंग्स से बनाया। उसके बाद एमहर्स्ट, कुछ समय तक एडम्स था, उसके बाद एमहर्स्ट आता है और फिर विलियम बेंटिक 1828 से 1835 तक। तो विलियम बेंटिक का जो शासनकाल रहा, इस शासनकाल में भारत की शिक्षा नीति पर काम हुआ और बताया था कि 1835 में जो मैकाले का घोषणा पत्र था, मैकाले माइन्यूट, वो पारित हुआ और उसको Governor General ने स्वीकृति दी और वहीं से भारत में अंग्रेजी शिक्षा की नींव पड़ी। यहाँ तक आपको बता दिया था, पिछले वीडियो में आपको विलियम बेंटिक तक बताया था। विलियम बेंटिक के समय ही 1833 का एक्ट आया था और उस 1833 के एक्ट से बंगाल के Governor General को अब क्या कर दिया गया, भारत का Governor General बना दिया गया था। यानी विलियम बेंटिक भारत का पहला Governor General बना। यानी विलियम बेंटिक के बाद से हम लोग देखते हैं कहाँ के Governor General को, भारत के Governor General, और इसके बाद फिर वाइसराय बनने शुरू हो जाते हैं। तो इसकी शुरुआत हम लोग कहाँ से करते हैं, विलियम बेंटिक के बाद से। तो विलियम बेंटिक के बाद जो अगला Governor General बाद के भारत आया तो इसके बाद जो Governor General बन के भारत आया वो कौन आया? चार्ल्स मेटकॉफ। और चार्ल्स मेटकॉफ का जो टाइम पीरियड था, चार्ल्स मेटकॉफ का जो समय काल हम लोग देखते हैं वो 1835 से 36 तक था। चार्ल्स मेटकॉफ अपने समय में कहा जाता है कि जैसे आपको बताया था कि 1823 में जब एडम्स बना था Governor General, तो उसने प्रेस पर कई प्रकार के प्रतिबंध लगाए थे। जो मीडिया थे, अखबार छपते थे, उस पर कई प्रकार के प्रतिबंध लगाए। उन प्रतिबंधों को हटाया किसने? चार्ल्स मेटकॉफ। तो इसने भारत के समाचार पत्र पर से सभी प्रकार के प्रतिबंध हटा लिए। इसी कारण इसे भारतीय समाचार पत्रों का क्या कहा जाता है? मुक्तिदाता। तो भारतीय समाचार पत्रों का मुक्तिदाता किस Governor General को कहा जाता है? तो वो चार्ल्स मेटकॉफ को कहा जाता है, क्योंकि इसने क्या किया था कि सभी समाचार पत्रों पर से जो प्रतिबंध एडम्स लगाए थे उसको हटा दिए थे। और इसका शासनकाल कब से कब माना जाता है? 1835 से 36 तक था, कुछ समय के लिए था। इसके बाद आता है ऑकलैंड। मेटकाफ के बाद ऑकलैंड आया। ऑकलैंड का शासनकाल 1836 से लेके 42 तक था, 1836 टू 42। इसी ऑकलैंड के समय पहला आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था, फर्स्ट एंग्लो अफगान वॉर 1838 से 42 तक। ध्यान रखेंगे अफगानिस्तान को लेकर अंग्रेज बड़े इमोशनल थे। जैसे भारत में जो ब्रिटिश साम्राज्य हुआ करता था, इनका जो क्षेत्र था, तो अफगानिस्तान जो था ये इस क्षेत्र में पड़ता था। इसके बाद फिर रूस की सीमा प्रारंभ हो जाती थी। तो ब्रिटिश चाहते थे कि अफगान को एक बफर स्टेट के रूप में इस्तेमाल किया जाए और अफगान पर अपना कंट्रोल किया जाए ताकि रूस के उधर से बढ़े, बढ़ने से रोका जा सके। तो रूस के खिलाफ ये किसको इस्तेमाल करना चाहते थे? अफगान को। तो अफगानिस्तान पर अपना नियंत्रण स्थापित करना चाहते थे कौन? अंग्रेज, ताकि भारत के ब्रिटिश साम्राज्य की रक्षा की जा सके। लेकिन ध्यान रखेंगे कि अंग्रेजों की अफगान नीति बहुत बुरी तरीके से फ्लॉप हो गई, भयंकर फ्लॉप हुआ था। अंग्रेजों को अफगानिस्तान में कोई सफलता नहीं मिली, केवल और केवल नुकसान हुआ। हालाँकि प्रयास बहुत किया, और पहला प्रयास किसने किया था? ऑकलैंड ने किया था। इसमें आ, कहा गया है कि अंग्रेजों की बड़ी भारी क्षति हुई। इतिहासकार इन्नस ने इस युद्ध को भारतीय इतिहास के सर्वाधिक मूर्खतापूर्ण युद्धों में गणना की। जब हमला हुआ था अठारह सौ उनतालीस में, जब ब्रिटिश सेना गई थी, तो पहले उनको विजय हासिल होती है वहां से जीतने के बाद, फिर बाद में अफगानियों ने उनको पराजित कर दिया और पराजित ब्रिटिश सेना जब वापस जा रही थी तो एक दर्रे में फंसा के पूरी पूरी ब्रिटिश आर्मी का कत्ल कर दिया गया था। केवल एक सिपाही वापस भेजा गया था बताने के लिए कि सारे लोग खत्म हो चुके हैं। अफगानों ने बहुत बुरा हमला बोला था इस पर। तो ये जो अफगान वॉर है इसमें अंग्रेज बुरी तरीके से हार गए थे, बहुत बुरी तरीके से फ्लॉप हुए। इसी अफगानिस्तान युद्ध की असफलता की वजह से ऑकलैंड को वापस बुला लिया गया था। तो ऑकलैंड को वापस किसकी वजह से? तो ये जो अफगान युद्ध था तो इसमें जो अफगानिस्तान और भारत के बीच में जो एक बफर स्टेट था उस समय पंजाब हुआ करता था। तो पंजाब के साथ मिलकर इसने अफगानिस्तान पर हमले की योजना बनाई और पंजाब के शासक थे रणजीत सिंह। रणजीत सिंह के साथ मेटकॉफ ने एक समझौता भी किया था जिसको कहा जाता है त्रिपक्षीय संधि। तो त्रिपक्षीय की संधि किसके किसके बीच हुई थी? शाह शुजा। शाह शुजा जो अफगानिस्तान का भगोड़ा शासक था वो, रणजीत सिंह जो पंजाब के शासक थे और अंग्रेजों के मध्य। और अंग्रेज चाहते थे कि शाह शुजा जो भगोड़ा था जिसको अफगानिस्तान के लोगों ने भगा दिया था, वहां पर रणजीत सिंह के साथ मिलकर शाह शुजा अंग्रेजों की कठपुतली हो सकता था अफगानिस्तान में। और इसी शाह शुजा के माध्यम से अफगानिस्तान पर पूरा ये लोग क्या करेंगे, कंट्रोल करेंगे, अंग्रेज अपना कंट्रोल करेंगे। और इसी संधि द्वारा शाह शुजा को अफगानिस्तान की गद्दी पर बिठाए जाना तय हुआ। बाद में रणजीत सिंह जो सिख राजा थे उन्होंने अपने आप को इस समझौते से अलग कर लिया था, वो फिर इस समझौते में शामिल नहीं हुए। इसी ऑकलैंड के समय एक और घटना घटी थी कि आपने शेरशाह सूरी का मार्ग सुना होगा जिसको जीटी रोड कहा जाता है। तो शेरशाह सूरी ने जो जीटी रोड बनवाया था ये कहाँ से कहाँ तक था? सुनार गांव से पेशावर तक, पेशावर से सुनार गांव तक बनवाया था। तो उसी शेरशाह सूरी रोड का नाम बदल के क्या कर दिया गया? जीटी रोड। तो जीटी रोड का नाम जीटी रोड यानी ग्रैंड ट्रंक रोड किसके समय रखा गया था? ऑकलैंड के समय रखा गया था। ठीक है, चलिए इसके बाद अगला है एलन बरो। एलन बरो जो Governor General था, जब ऑकलैंड को सिख जो अफगानिस्तान वॉर के बाद अंग्रेजों ने वापस बुला लिया तो अगला Governor General बना के किसको भेजा गया? एलन बरो। एलन बरो का शासनकाल कब था? 1842 से लेके 44 तक था। एलन बरो के समय सबसे पहले क्या किया गया? अठारह में सिंध का विलय किया गया। सिंध उस समय अलग राज्य हुआ करता था और सिंध के जो शासक थे उन्होंने अंग्रेजों के साथ हमेशा अच्छा व्यवहार किया, कभी सिंध के शासकों ने अंग्रेजों के साथ संघर्ष नहीं किया। और सिंध के विलय का कोई नैतिक आधार भी नहीं था। कहा जाता है कि जब सिंध का रेजिडेंट चार्ल्स नेपियर ने सिंध का विलय किया तो उसने अपनी डायरी में चार्ल्स नेपियर ने खुद लिखा था कि हमें सिंध को अपने अधीन लाने का कोई अधिकार नहीं है, फिर भी हम ऐसा करेंगे और यह एक लाभदायक, उपयोगी एवं मानवतापूर्ण नीचता होगी। इनको पता था, पता था कि हम नीचता कर रहे हैं क्योंकि सिंध के शासकों ने अंग्रेजों के साथ जो समझौता किया उस पर पूरी तरीके से वो काबिज थे और उनको विलय करने का कोई कारण नहीं था, फिर भी जबरदस्ती विलय कर लिया गया। और खुद इन्होंने स्वीकार किया कि सिंध के विलय हमारे लिए क्या है, नीचता है, लेकिन किस लिए कर रहे हैं? क्योंकि ये हमारे लिए लाभदायक। तो सिंध का विलय किस Governor General के समय हुआ था? एलन बरो के समय हुआ था। और जिस समय सिंध का विलय हुआ उस समय सिंध का ब्रिटिश रेजिडेंट कौन था? चार्ल्स नेपियर हुआ करता था। ठीक, इसी एलन बरो के समय अठारह के एक्ट पाँच के द्वारा दास प्रथा की समाप्ति कर दी गई। तो दास प्रथा की समाप्ति किसके समय तक की, किसके समय उसका अंत किया गया? एलन बरो के समय। हालाँकि दासों का जो व्यापार था उसको कॉर्नवालिस ने ही खत्म किया था, तो व्यापार खत्म कर दिया था, लेकिन परंपरा अभी भी चल रही थी। तो उस दास प्रथा की समाप्ति किसने की थी? एलन बरो ने की थी। कब किया था? अठारह के एक्ट पाँच के द्वारा इसका अंत कर दिया था। कौन सी प्रथा का? दास प्रथा का अंत कर दिया गया। इसके बाद अगला Governor General बना हार्डिंग। हार्डिंग का जो समय काल था 1844 से लेकर 48 तक था, 1844 टू 48। ये जो हार्डिंग था ये पहले आंग्ल सिख युद्ध इसी हार्डिंग के समय हुआ था, और इसी पहला जो आंग्ल सिख युद्ध हुआ था जिसका समापन कौन सी संधि से हुआ? लाहौर की संधि से हुआ था, ठीक है। और यहीं से सिंध के विलय की शुरू, पंजाब के विलय की शुरुआत हो गई थी। सिखों से झगड़ा इसी ने शुरू किया था। किसने? हार्डिंग ने शुरू किया था। इसी हार्डिंग के समय उड़ीसा की एक जनजाति थी खोंड जनजाति, जो हल्दी का पेड़ वगैरह लगाते थे, हल्दी खेती करते थे। तो खोंड जनजाति में एक प्रथा चलती थी नरबलि की, कि वो लोग अपनी फसल ठीक करने के लिए, <coughs> ईश्वर को खुश करने के लिए बहुत सारी जातियों या जनजातियों में आपने सुना होगा कि जो बलि देते थे, जानवरों की बलि देते थे। लेकिन खोंड जनजाति में जो परंपरा थी बलि देने की, वो किसकी थी? इंसानों की बलि देते थे, नर बलि। तो नर बलि की परंपरा किस जनजाति में चलती थी? खोंडों में चलती थी। तो उस नरबलि परंपरा की समाप्ति किसके समय हुई थी? हार्डिंग के समय हुई। और इसके लिए उसने किसकी नियुक्ति की थी? कैम्पबेल की नियुक्ति की गई थी। और इसी कैम्पबेल ने खोंड जनजाति की नरबलि प्रथा को समाप्त कर दिया। तो नरबलि परंपरा किस जनजाति में चलती थी? खोंड में। किस Governor General के समय समाप्त की गई? हार्डिंग के समय समाप्त की। और इसके लिए किसको नियुक्त किया गया था? कैम्पबेल को नियुक्त किया गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे अगला एक बड़ा खतरनाक Governor General आ जाता है डलहौजी। डलहौजी 1848 से छप्पन तक। ये डलहौजी भारत के सबसे फेमस गवर्नर जनरलों में रहा, सबसे बदनाम था ये। और बताया कि जितने बदनाम Governor General होते थे या शैतान टाइप के जिसको कह लीजिए, जो भारतीयों से बड़ी नफरत करते थे, भारतीयों बड़ा जुल्म किया, बड़ा दबाने की कोशिश की, वो Governor General भारत के लिए बड़े सहायक, हमारे अच्छे, बड़े अच्छे साबित हो जाते थे अल्टीमेटली। क्योंकि इन जो गड़बड़ Governor General होते थे, इनके दमनता पूर्वक नीतियों ने या इनके दमनकारी नीतियों ने लोगों के का गुस्सा भड़का दिया। कि जैसे इसका शासनकाल कब खत्म हुआ? अठारह सौ छप्पन, और शासनकाल खत्म होते ही अठारह सौ सत्तावन में क्या हो गई? क्रांति हो। तो क्रांति में जो अठारह सौ सत्तावन में हुई उसमें एक बड़ी भूमिका डलहौजी की भी थी। तो जितने खराब Governor General होते थे, अगर सोचिए डलहौजी का शासनकाल नहीं होता तो अठारह सौ सत्तावन में क्रांति उस समय तो नहीं होती, कुछ समय बाद होती या उस टाइप की नहीं होती। तो उसमें बड़ी भूमिका इसकी भी थी। अब इसके शासनकाल के बारे में देखा जाए कि सबसे पहली बात कि ये भारत का सबसे कम उम्र में Governor General बनने वाला था। कितने साल की उम्र में बना? 36 साल। जैसे वेलेजली आपको बताया था, वेलेजली मात्र सैंतीस साल की उम्र में भारत का Governor General, बंगाल का Governor General बना। और डलहौजी कितने में बना था? 36। ठीक, इसके समय क्या क्या हुआ? पहली बात तो द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध हुआ और इसी के समय अठारह सौ बावन में पंजाब का विलय ब्रिटिश साम्राज्य में कर दिया गया। तो ब्रिटिश साम्राज्य में जो पंजाब का विलय हुआ वो किस Governor General ने किया था? डलहौजी ने किया था। दूसरी बात, इसी के समय सेकंड एंग्लो बर्मीज वॉर हुआ था, दूसरा आंग्ल बर्मा युद्ध। पहला आंग्ल बर्मा युद्ध आपको बताया था 1824 से 26 के बीच। Governor General कौन था? एमहर्स्ट के बीच हुआ, एमहर्स्ट के समय हुआ था। और दूसरा कब हुआ? अठारह सौ बावन किसके समय? डलहौजी के समय। ठीक, और इसमें लोअर बर्मा और पीगू का विलय ब्रिटिश साम्राज्य में कर लिया था। तीसरा भी और आएगा, तीसरा अठारह सौ पचासी में जब डफरिन बना था तो उस समय हुआ था। तो तीसरे में पूरा बर्मा का विलय हुआ था। तो बर्मा से अंग्रेजों की कितनी लड़ाई हुई थी? तीन। तो पहला है एमहर्स्ट के समय, दूसरा किसके समय? डलहौजी के समय। और इसी डलहौजी के समय पूरा बर्मा नहीं मिले विलय हुआ था। किसका किसका विलय हुआ था? लोअर बर्मा और पीगू का विलय हुआ। इसी डलहौजी ने 1850 में सिक्किम के साथ संघर्ष किया और सिक्किम राज्य के कुछ दूरवर्ती प्रदेश जिसमें दार्जिलिंग आदि थे, इनको भारत में मिला लिया। तो दार्जिलिंग में का भारत में विलय, इसका श्रेय किसको जाता है? डलहौजी को जाता है। जैसे पिछली क्लास में आपको बताया था कि हेस्टिंग्स ने जितना नैनीताल, कुमायूं, शिमला, मसूरी था वो सबका विलय कर लिया था। तो जितने हिल स्टेशन थे ज़्यादातर हेस्टिंग, हेस्टिंग्स ने मिलाया। और दार्जिलिंग को भारत में किसने मिलाया था? डलहौजी ने मिलाया था। समझ गए, अब डलहौजी नहीं होता तो दार्जिलिंग भारत में नहीं होता। और वो किससे छीना गया था? सिक्किम में। कब छीना गया था? 1850 में। डलहौजी जो भारत में सबसे ज्यादा बदनाम हुआ, तो उसके साथ सबसे बड़ी जो बदनामी उसकी हुई डलहौजी की, वो उसकी हड़प नीति से हुई थी। हड़प नीति या व्यपगत का सिद्धांत। और इसी हड़प नीति की वजह से डलहौजी ने भारत के ज़्यादातर राज्यों का विलय किया अपने साम्राज्य में। तो इसी के वजह से वो सबसे चर्चित रहा, या कह लीजिए कि सबसे ज़्यादा कुख्यात हुआ। तो डलहौजी जो सबसे ज़्यादा कुख्यात हुआ था वो किसकी वजह से हुआ था? हड़प नीति, जिसको अंग्रेजी में डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कहते हैं या व्यपगत का सिद्धांत, राज्य हड़पने की नीति। इस राज्य हड़पने की नीति के तहत डलहौजी ने क्या किया कि जितने भारतीय राज्य थे, रियासत थे ना, उनको तीन हिस्सों में बांटा गया। भारतीय राज्यों को कितने हिस्सों में बांटा उसने? तीन। अब हड़प नीति को विस्तार से समझ लीजिए कि उस समय के जो भारत के रजवाड़े थे उनको कितने हिस्सों में बांटा गया? तीन।
ए, वे रजवाड़े जो किसी के नियंत्रण में नहीं थे, न ही किसी को कर देते थे, वो बिना अंग्रेजी के हस्तक्षेप के गोद ले सकते थे। यानी उनमें अगर कोई लड़का नहीं है तो वो हस्तक्षेप राजा ले कर सकता है और अपना गोद ले सकता है। दूसरा, वे रजवाड़े जो मुगल बादशाह अथवा पेशवा के कंट्रोल में होते, जैसे झांसी था, झांसी पेशवा के अंडर में था, अवध वगैरह थे, ये लोग मुगल साम्राज्य के अंडर में थे, नियंत्रण नियंत्रण में थे, परंतु इसके समय में अंग्रेजों के अधीन थे। उन्हें गोद लेने से पहले अंग्रेजों की अनुमति लेना आवश्यक था। यानी जो कभी पेशवा या मुगलों के अधीन थे उनको गोद लेने से पहले किससे परमिशन लेना था? अंग्रेजों से परमिशन लेना था। तीसरी वो रियासतें थी जिनका निर्माण खुद अंग्रेजों ने किया था, यानी किसी संधि के द्वारा अंग्रेजों ने अपने अंडर में ले लिया था, उन्हें गोद लेने का कोई अधिकार नहीं दिया गया था। ठीक है, तो पहला जो किसी कंट्रोल में नहीं, जो इनके अंडर में थे ही नहीं तो उनसे कोई मतलब नहीं था। जो मुगल या पेशवा के अंडर में थे उन राज्यों को गोद लेना है तो परमिशन किससे लेनी होगी? अंग्रेजों से लेनी होगी। और जिनका निर्माण स्वयं अंग्रेजों ने सीधे सीधे अंग्रेजों के अंडर में थे उनको गोद लेने की परमिशन थी ही नहीं। ठीक, अपने इस नियम का पालन करते हुए उसने कई राज्यों को अंग्रेजी राज्यों में मिला लिया। समझ लिए? अब इसमें किसको किसको उसने मिलाया? तो देखिए, सबसे पहले कहा जाता है कि डलहौजी की हड़प नीति का पहला शिकार कौन हुआ? तो पहला शिकार कौन हुआ? सतारा 1848 में। इसके बाद जैतपुर था अठारह सौ उनचास, फिर संभलपुर था अठारह सौ उनचास, उड़ीसा में थे, यहाँ के शासक थे नारायण सिंह। फिर बघाट था 1850, पंजाब में था, बाद में हालांकि बघाट को कैनिंग ने वापस कर दिया। फिर इसके बाद उदयपुर था, उदयपुर मध्य प्रदेश में था, इसको भी कैनिंग ने, यानी संभलपुर और उदयपुर को कैनिंग ने क्या किया? वापस किया। तो डलहौजी ने जो विलय किया, सबसे पहला राज्य कौन सा था? सतारा, फिर जैतपुर, फिर संभलपुर, फिर बघाट और उसके बाद उदयपुर। ठीक है, अब इसके बाद अगला था झांसी। झांसी का जो विलय हुआ ये कब हुआ? अठारह सौ तिरपन में हुआ, 1853। फिर अठारह सौ चौवन में नागपुर और अठारह सौ छप्पन में अवध। हालांकि अवध का कारण अलग था। झांसी जो थी, झांसी के राजा कौन थे? गंगाधर राव थे। गंगाधर राव की ही विधवा थी कौन? लक्ष्मीबाई। तो बाद में लक्ष्मीबाई ने हालांकि दामोदर राव नाम के एक लड़के को गोद दिया, लेकिन उसकी परमिशन नहीं दी गई। नागपुर में रघुजी तृतीय थे, इनका भी बेटा नहीं हुआ। और सबसे गड़बड़ हुआ अवध के साथ, क्योंकि इसने जो व्यक्तिगत का सिद्धांत बनाया था, हड़प नीति बनाई थी, तो उसमें नियम बनाया था कि जिस राजा नवाब या नरेश का कोई बेटा नहीं होगा, लीगल सक्सेसर, वैध उत्तराधिकारी नहीं होगा, उस राजा नवाब या नरेश के मरने के बाद उसके क्षेत्र को ब्रिटिश एम्पायर का हिस्सा मान लिया जाएगा। लेकिन अवध के नवाब के साथ उल्टा था, नवाब भी जिंदा था वाजिद अली शाह, और उसका बेटा भी था बिरजिस कादिर, दोनों थे। इसके बावजूद अवध का विलय किया गया।
अवध के विलय के लिए कारण बनाया गया कुशासन को, यानी ध्यान रखेंगे अवध का विलय वो बेटे वाले से नहीं किया गया था, किससे किया गया था? कुशासन। कि अवध का शासन प्रशासन बिल्कुल सड़ चुका था और इसके लिए रिपोर्ट लगाई थी गई थी किसकी? आउट्रम की। आउट्रम जो ब्रिटिश प्रेसिडेंट था उसी ने रिपोर्ट दिया और इसी की रिपोर्ट पर अवध का विलय हो गया। तो ध्यान रखेंगे अवध का जो विलय हुआ था वो बेटे के आधार पर नहीं, किस आधार पर हुआ था? कुशासन के आधार पर। उस समय बंगाल का नवाब कौन था? वाजिद अली शाह। अब देखिए अवध, देखिए अठारह सौ छप्पन, यही अंतिम चोट थी और इसी ठीक अगले साल क्या हो गया? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई। तो क्रांति से ठीक पहले अवध ही था और अवध को ही, अवध ही समझ लीजिए कि अंग्रेजों के अंतिम चोट थे और डलहौजी ने दे दिया था। क्लियर हुआ? तो इस अवध के बाद लोगों को समझ में आ गया कि ये सब जो बंटवारा किया गया है ए बी सी, ये कोई नियम कानून नहीं है, बस इनको राज्य हड़पना है, बहाना चाहे जो हो जाए, कोई बेटे वेटे वाला बहाना नहीं, बस कैसे भी करके राज्य क्या कर लेना है, हड़प लेना है। ठीक। हालांकि एक दो रियासतें ऐसी भी थी जिसका विलय डलहौजी करना चाहता था, लेकिन उसको विलय करने की परमिशन नहीं मिली, यानी डलहौजी चाहते हुए भी विलय नहीं कर पाया था। जिसमें वो रियासत थी करौली। कौन सी रियासत थी? करौली रियासत का विलय डलहौजी चाहता था, लेकिन कोर्ट ऑफ डायरेक्टर ने उसकी परमिशन नहीं दी और करौली का विलय नहीं हो पाया। डलहौजी ने प्रशासन में भी कई सारे सुधार किए और इसने क्या किया कि Governor General के बोझ को कम करने के लिए बंगाल में एक क्या बना दिया गया, लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति अलग से कर दी। जैसे पहले आपको बताया कि जो बंगाल का गवर्नर था वही बंगाल का क्या बन गया, Governor General. और यही यानी ये बंगाल का भी Governor General गवर्नर था और इन दोनों का भी क्या था, Governor General था, यानी उसके ऊपर दोहरी जिम्मेदारी थी। जो बंगाल का गवर्नर था वो बंगाल का Governor General होने के साथ इन दोनों को भी कंट्रोल करता था। अब यहाँ के लिए एक एक क्या थे, गवर्नर थे मद्रास के लिए और बॉम्बे के लिए, ठीक। अब बंगाल के ही Governor General को भारत का Governor General बना दिया गया, यानी वो भारत का Governor General यानी बाकी काम करने के साथ साथ बंगाल का भी गवर्नर का काम करता था ना, तो उसी के बोझ को कम करने के लिए बंगाल में अलग से क्या बना दिया गया, लेफ्टिनेंट गवर्नर, ताकि बंगाल वाला बोझ उसके सर से थोड़ा सा कम हो जाए। तो बंगाल के लिए लेफ्टिनेंट गवर्नर किसने नियुक्त किया, डलहौजी ने, ठीक। इसके बाद उसने कुछ सैन्य सुधार भी किए। इसमें कलकत्ता में स्थित तोपखाने का जो कार्यालय था उसको मेरठ में कर दिया और सेना का मुख्यालय कहाँ कर दिया, शिमला में कर दिया। शिमला एक बड़ी महत्वपूर्ण जगह है और इसी ने शिमला को भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी बना दी। तो क्या सुधार किया, तोपखाने का कार्यालय कहाँ कर दिया, मेरठ, एकदम बीच में। पहले क्योंकि कलकत्ता में था, कलकत्ता बिल्कुल किनारे था और भारत का साम्राज्य पूरा अफगानिस्तान तक फैल रहा था, तो इसने कहा बिल्कुल इस किनारे से उस किनारे कंट्रोल करना मुश्किल हो रहा था। मेरठ बिल्कुल कहाँ था? बीच में था। तो इसने कहाँ कर दिया? मेरठ। और ग्रीष्मकालीन राजधानी कहाँ बना दिया? शिमला। जैसे 1945 में लोग पढ़ते हैं ना, शिमला सम्मेलन हुआ था जून 1945 में वेवेल योजना पर विचार करने, क्योंकि जून का महीना था, जून के महीने में गर्मी पड़ती थी और उस समय राजधानी कहाँ हुआ करती थी? शिमला हुआ करती। तो सोचिए गर्मी के दिन में राजधानी सब शिमला, कलकत्ते से शिमला जाता था उस जमाने में। अब सोचिए कलकत्ता कहाँ है और शिमला कहाँ है। पूरा हाथी घोड़े पर टेबल कुर्सी सब जाता था वहाँ पर और फिर तीन महीने बाद वापस भी आता था। तो ये सब डलहौजी ने करवाया था। शिमला को राजधानी किसने बनवाई? डलहौजी ने। ठीक। इसी के समय शिक्षा के संबंध में भी कई सारे सुधार हुए थे, जिसमें सबसे प्रमुख सुधार हुआ कि <clears throat> अठारह में टॉमसन की व्यवस्था के अनुसार समस्त उत्तर पश्चिम प्रांत, यानी जिसको आधुनिक उत्तर प्रदेश, लोअर बंगाल और पंजाब में स्थानीय परिस्थितियों के अनुसार भारतीय भाषाओं में शिक्षा का प्रस्ताव शामिल स्वीकार कर लिया गया। यानी कि यूपी, लोअर बंगाल और पंजाब में लोकल लेवल पर एजुकेशन का सिस्टम इसने एडप्ट कर लिया। कौन सी व्यवस्था से? टॉमसन की व्यवस्था से। और दूसरी खास बात कि इसी के समय बहुत महत्वपूर्ण घटना है, ये शिक्षा के इतिहास में बड़ी क्रांति मानी जाती है कि अठारह सौ चौवन में आया वुड्स डिस्पैच। वुड डिस्पैच कब आया? अठारह सौ चौवन। हमारे शिक्षा के इतिहास में बहुत महत्वपूर्ण घटना थी। ये वुड डिस्पैच ध्यान रखेंगे हायर एजुकेशन से जुड़ी हुई थी, लोअर एजुकेशन प्राइमरी से नहीं था। किससे था? उच्च शिक्षा से, जिसमें यूनिवर्सिटीज, विश्वविद्यालय शिक्षा से संबंधित था। तो हायर एजुकेशन से पहला डिस्पैच कौन सा था? वुड डिस्पैच। ये बहुत महत्वपूर्ण है शिक्षा के इतिहास में। और इसी वुड डिस्पैच के आधार पर लंदन यूनिवर्सिटी को बेस बनाते हुए तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई थी। वो आगे कैनिंग के समय की गई थी, आगे बताएंगे। लेकिन वुड डिस्पैच ध्यान रखिएगा किसके समय आया था? डलहौजी के समय। किस क्षेत्र से संबंधित था? विश्वविद्यालयी शिक्षा या उच्च शिक्षा जिसको कहते हैं, हायर एजुकेशन रिलेटेड था वुड डिस्पैच। और ध्यान रखेंगे इसी वुड डिस्पैच से यूनिवर्सिटीज की स्थापना भारत में होनी शुरू हो गई और उसमें लंदन यूनिवर्सिटी को बेस बनाया गया था, मॉडल बनाया गया था। एक और महत्वपूर्ण सुधार हम लोग अब तक पढ़ते हैं जीके में कि रेलवे, कि रेलवे का कार्यक्रम किसके समय शुरू हुआ था? डलहौजी के समय। कब शुरू हुआ? अठारह सौ तिरपन। पहली रेलवे लाइन, बड़ा कॉमन फैक्ट है, कहाँ कहाँ था? मुंबई से थे थाने तक बिछाई गई थी। दूसरी रेलवे लाइन कब आई? अठारह सौ चौवन, रानीगंज से झरिया, कलकत्ता से रानीगंज, वही झरिया के पास था। इसी के समय एक और बड़ी खास बात स्थापना हुई थी, इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ, जिसको विद्युत तार बोलते हैं। पहले के जमाने में तार आता था, टेलीग्राफ, तो ये तार की जो व्यवस्था थी उसमें क्या होता था, मैसेजिंग के लिए होता था। सब जगह तार बिछा दिए गए थे, उनकी मशीनें आती थी डाकघरों में, वो टिक टिक करके वो साउंड सुना जाता था स्पीकर, वो हेडफोन से, और साउंड सुन के वो लिखते थे, यहाँ से मैसेज तुरंत भेज दिया जाता था। पहले के ज़माने में आपने सुना होगा तार आया है, तो उसमें शब्द के हिसाब से पैसा लगता था, वो टिक टिक खट खट करके कुछ आवाज़ साउंड होता था, उसे करते थे। तो इससे मैसेज देना बहुत आसान हो गया और जल्दी से हो गया। पहले लोग चिट्ठियाँ लिखा, चिट्ठी पहुँचने में तार तुरंत पहुँच जाता था। तो इस तार से क्या हुआ कि संदेश भेजने में बड़ी क्रांति आई, सूचना क्रांति एक तरीके से थी। हालांकि ये तार अब व्यवस्था बंद हो चुकी है, 2013 से तार व्यवस्था अब क्या किया गया, बंद किया जा चुका है। हालांकि अब चिट्ठियां भी बंद हो चुकी है, जब से मोबाइल आ गया, टेलीफोन आ गया, तो अब चिट्ठी वगैरह लोग कम भेजते हैं। लेकिन पहले चिट्ठियां संदेश भेजे जाते थे और सबसे तेज व्यवस्था कौन सी थी, टेलीग्राफ। तो इस टेलीग्राफ लाइन ने समझ लीजिए क्रांति कर दी। और सबसे पहला जो विद्युत तार कहाँ था, कलकत्ता से आगरा के बीच प्रारंभ हो गया। कौन सी व्यवस्था, विद्युत तार की व्यवस्था। और एक बड़ी बात हुई थी कि इसने जब 1857 का रिवोल्ट हुआ, अठारह सत्तावन की क्रांति हुई, तो क्रांति के समय समझ लीजिए कि जो अंग्रेज जो अफसर थे, जो सिपाही थे, वो लोग अपने संदेश से बड़े आसानी से भेज देते थे और भारतीय क्रांतिकारियों के पास टेलीग्राफ जैसी कोई सुविधा नहीं थी। तो एक सिपाही ने मरते हुए कहा था कि इस तार ने हमारा गला घोट दिया, यानी उस तार ने हमारा क्या किया, गला घोट दिया, क्योंकि अंग्रेजों के पास पूरी मूवमेंट की जानकारी अगर हो गई तो शेयर करना आसान था, और भारतीय सिपाहियों के पास ये पता भी चल गया कि यहाँ से इतनी ब्रिटिश फौज आ रही है, यहाँ पर गैदरिंग इतनी सेना की है, इतनी सेना इधर मूव कर रही है, तो बताएंगे कैसे, टेलीफोन तो था नहीं। लेकिन अंग्रेजों, अंग्रेज इस पर भारी पड़े थे क्योंकि मैसेजिंग बहुत आसानी से हो पाती थी। तो विद्रोहियों के पतन में इस टेलीग्राफ ने बड़ी भूमिका निभाई थी। तो इसलिए सिपाही ने क्या कहा कि इस तार ने हमारा क्या किया, गला घोट दिया था। इससे बड़ा नुकसान हुआ था सिपाहियों को। चलिए, इसी के समय पहली बार भारत में पोस्टल डाक टिकट, जो अभी अब तो खैर डाक टिकटों का प्रचलन कम हो गया, पहले बड़ा चलता था। तो पहली बार डाक टिकटों का प्रचलन किसके समय शुरू हुआ, डलहौजी के समय। कब शुरू हुआ, अठारह सौ चौवन में। और पैसा रखा गया था दो पैसा, मतलब किसी भी चिट्ठी पर दो पैसे का टिकट लगा के पूरे देश में कहीं भी चिट्ठी भेजी जा सकती थी। तो इससे सिपाहियों को बड़ा फायदा हुआ था। भाई सिपाही दूर दराज होते थे, अपने घर संदेशा देने के लिए दो पैसे का टिकट लगाया, वो चिट्ठी भेज दी। तो डाक व्यवस्था भारत में किसने शुरू किया था, कई सारे उसने सुधार भी किए। और इसी ने अठारह सौ चौवन में पोस्ट ऑफिस एक्ट पास किया। और जो तीनों प्रेसिडेंसी थी, कलकत्ता, बम्बई और मद्रास, तीनों प्रेसिडेंसी में डाकघरों की अच्छी देखरेख के लिए एक एक महानिदेशक, डायरेक्टर जनरल अपॉइंट कर दिए गए। तो डाक व्यवस्था हो चाहे शिक्षा व्यवस्था हो, अभी पीडब्ल्यूडी सार्वजनिक निर्माण विभाग ना, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, तो पहली बार निर्माण कार्य के लिए इसने कौन सी विभाग बनवाई थी? पीडब्ल्यूडी। तो पीडब्ल्यूडी विभाग सबसे पहले किसने बनवाया था? डलहौजी ने बनाया था। और इसी के समय गंग नहर का जो कार्य था वो पूरा हो गया था। वाणिज्य के सुधार के अंतर्गत इसने भारत के बंदरगाहों को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए खोल दिया कि स्वेज नहर से आने वाले, मतलब जो जितने भी बंदरगाह थे वो सबसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार हो सकता था। इसी ने अलग से एक लोक शिक्षा व्यवस्था विभाग, एजुकेशन डिपार्टमेंट, जैसे बताया कि चौवन में वुड डिस्पैच आया इसी के समय, तो इसी के समय लोक शिक्षा विभाग की स्थापना भी किसने करवा ली थी? डलहौजी ने करवाई थी। तो डलहौजी ने बहुत सारे सुधार किए, बहुत सारी व्यवस्थाएं भारत में बदली थी, बहुत बड़ी भूमिका रही इसकी। ठीक, इसी के बाद अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम पारित कर दिया गया। इसी अधिनियम के बाद अब Governor General को क्या किया गया? वायसराय कहा गया। यानी ये जो डलहौजी था इसने इतने सारे सुधार तो किए, जैसे बताया ना, सार्वजनिक निर्माण विभाग बनाया, एजुकेशन के क्षेत्र में काम किया, डाक विभाग के क्षेत्र में काम किया, टेलीग्राफ लाइन, रेलवे, सब कुछ इसके समय में हुआ। लेकिन इसका सबसे गड़बड़ काम वही था हड़प नीति। हड़प नीति की वजह से लोगों का गुस्सा अंग्रेजों के खिलाफ क्या हुआ, भड़का, बहुत ज़्यादा हुआ। तो अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इसकी प्रतिक्रियावादी जो नीतियाँ थी, खासतौर पर हड़प नीति, ये बड़ी कारगर साबित हो जाती है। तो बताया ना कि जितने गड़बड़ Governor General होते थे उन्होंने भारत में क्या किया, बहुत अच्छी भूमिका निभाई। हमारे राष्ट्रवाद को इतना दबा देते थे कि लोग फिर ब्लास्ट हो जाता था। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में एक बड़ी भूमिका किसकी मानी जाती है? डलहौजी की मानी जाती है। समझ गए। हालांकि सुधार भी इसने बहुत सारे किए, बहुत सारी व्यवस्थाएं भी बनाई। छत्तीस साल की उम्र में आया था, एनर्जी थी पूरी और सारी ऊर्जा का उसने भरपूर मात्रा में उपयोग किया। किसने? डलहौजी ने। ठीक, चलिए बाद में जब डलहौजी हटा तो इसके बाद अगला Governor General कौन आ गया? कैनिंग। और कैनिंग के समय ही क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। और इसी क्रांति के बाद क्या हुआ कि अब अठारह सौ अट्ठावन में महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र आया और अब तक भारत पर किसका शासन था? East India Company. East India Company कहाँ की थी? ब्रिटेन की थी। तो इस क्रांति से क्या किया गया, सॉरी, इस एक्ट के माध्यम से क्या किया गया, ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन भारत से क्या किया गया, समाप्त किया गया। भारत का शासन सीधे ब्रिटेन ने अपने हाथ में ले लिया, ब्रिटिश राजा या ब्रिटिश ताज का शासन शुरू हुआ। जब कंपनी खत्म हुई तो कंपनी का जो भारत मुखिया होता था Governor General, तो Governor General का पद भी क्या किया गया, समाप्त किया गया और इसकी जगह बनाया गया किसको, वायसराय को बनाया गया। ठीक, तो इसी अधिनियम के द्वारा Governor General को क्या बना दिया गया, वायसराय। तो ध्यान रखेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का Governor General कौन था, कैनिंग। और यही फिर बाद में क्या बन गया, वायसराय।
क्योंकि इसी समय अठारह सौ अट्ठावन का एक्ट आया था। तो यही Governor General और वाइसराय क्या था? दोनों थे। तो इसने दोनों भूमिकाएँ निभाई, ये Governor General भी था और वाइसराय भी था। और कंपनी उस समय जब विद्रोह हुआ था तो विद्रोह के समय अंग्रेजों ने अपनी जो राजधानी बनाई थी वो इलाहाबाद को बनाया था। तो उस समय कैनिंग इलाहाबाद में ही था और एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन से, कहाँ से? इलाहाबाद से। तो एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को इलाहाबाद से ही कैनिंग ने भारत से कंपनी शासन के समाप्ति की घोषणा कर दी कि अब भारत से कंपनी शासन को क्या किया जाएगा, समाप्त कर दिया जाएगा। ठीक, अब ठीक इसी में अठारह सौ चौवन में जो वुड डिस्पैच आया था उसी वुड डिस्पैच को आधार बनाते हुए अठारह सौ सत्तावन में ध्यान रखिएगा कलकत्ता, बंबई और मद्रास विश्वविद्यालयों की स्थापना हो गई। तो कलकत्ता यूनिवर्सिटी, मद्रास यूनिवर्सिटी और बॉम्बे यूनिवर्सिटी, जिसको प्रेसिडेंसी कॉलेज अभी भी कहा जाता है, इनकी स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ सत्तावन में। किस यूनिवर्सिटी के मॉडल पर? लंदन विश्वविद्यालय के मॉडल पर। तो वही जो वुड डिस्पैच आया था, आपको बताया था वुड डिस्पैच कब आया था? अठारह सौ चौवन में। अठारह सौ चौवन में आया था। किसके समय? डलहौजी के समय आया था। तो उसी पर काम हुआ। और फिर कैन, ध्यान रखेंगे, वुड डिस्पैच आया था कैनिंग के समय, और विश्वविद्यालय कब बने थे? अरे वुड डिस्पैच आया था डलहौजी के समय, और विश्वविद्यालय किसके समय बने थे? कैनिंग के समय। कौन कौन से? ये तो Presidency College of Calcutta, Presidency College of Madras, Bengal, ये तीनों। और किस यूनिवर्सिटी के मॉडल पर? लंदन विश्वविद्यालय के मॉडल पर स्थापना की गई। ठीक, तो यही सब विश्वविद्यालयों की व्यवस्था शुरू हो गई। इसी में अठारह सौ अट्ठावन के महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा द्वारा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की समाप्ति। भारत का शासन सीधे किसके अंतर्गत आ गया? ब्रिटिश ताज के अंतर्गत आ गया। कैनिंग ने सैनिक और असैनिक व्यय में कमी कर दी तथा नोट, कागज के नोट का प्रचलन किया। इसने असम में चाय तथा नीलगिरी की पहाड़ियों पर कॉफी की खेती को पॉपुलर किया। तो चाय की खेती असम में और नीलगिरी की पहाड़ियाँ जो दक्षिण में हमारे हैं उस पर किसकी खेती को प्रभाव इसने प्रमोट किया? कॉफी को। ठीक है, इसी ने आर्थिक सुधारों के नाम पर एक और बढ़िया काम किया था कि एक ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट थे जेम्स विल्सन। तो ब्रिटिश अर्थशास्त्री जेम्स विल्सन को इसने भारत बुलाया था और जेम्स विल्सन ने भारत में कई सारे आर्थिक सुधार किए, भारत में बजट वाली व्यवस्था शुरू की और इसी ने जो सबसे खास बात शुरू किया, इनकम टैक्स। तो आय कर की शुरुआत किसने की थी? जेम्स विल्सन ने की थी। ये कौन था? ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट था। किस Governor General के समय? कैनिंग के समय आया। और उसने उस समय सोचे इनकम टैक्स की रेंज रखी गई थी पाँच सौ रुपया, कि अगर आपके इनकम पाँच सौ रुपये से ज़्यादा है तो आप पर क्या लगेगा? इनकम टैक्स लगेगा। तो पाँच सौ रुपये इनकम टैक्स की रेंज रखी गई थी। और भी कई सारी चीज़ें थी।
आयात पर 10 परसेंट और निर्यात पर 4 परसेंट का कर निश्चित किया गया। इसी के समय विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, विडो रिमैरिज एक्ट, तो ये जो विधा विधवा पुनर्विवाह अधिनियम था, विडो रिमैरिज एक्ट था, ये ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से लाया गया और विधवाओं के विवाह को कानूनी मान्यता दी गई। पहले विधवाओं के जो विवाह था वो इलीगल माना जाता था, उनको कानूनी मान्यता नहीं थी। तो विधवा के विवाह को कानूनी मान्यता किस समय मिली थी? अठारह सौ छप्पन के एक्ट से। इसी के समय जो सबसे बड़ा काम आज तक हम लोग देखते हैं, हालांकि आजकल सरकार इसमें खूब संशोधन कर रही है, आईपीसी, भारतीय दंड संहिता। तो भारतीय दंड संहिता आईपीसी कब की? अठारह सौ इकसठ। किसके समय आया था? कैनिंग के समय आया था, ठीक। इसके बाद अगला Governor General आया एलिगन फर्स्ट, यानी कैनिंग के बाद कौन आ गया? एलिगन आ गया। हालांकि एलिगन का शासन लंबा नहीं रहा, बासठ से तिरसठ तक रहा और इसकी मृत्यु भारत में ही हुई थी। कहाँ पर मरा था ये? भारत में हुई थी। एक Governor General और था जिसकी मृत्यु भारत में हुई थी, अभी पहले बताया था आपको, कॉर्नवालिस। तो कॉर्नवालिस मर गया था और इसकी भी मौत हुई थी। तो इसी के समय मुसलमान एक चरमपंथी आंदोलन था वहाबियों का। अभी आपको जब जनजातीय आंदोलन, बाकी धार्मिक आंदोलन बताएंगे तो वहाबियों ने आंदोलन किया था, हथियारबंद आंदोलन था। तो उसी आंदोलन को दबाने में किसने सफलता प्राप्त की थी? एलिगन फर्स्ट ने। इसी ने सर्वोच्च और सदर न्यायालयों को उच्च न्यायालय के साथ शामिल कर दिया। इसकी मृत्यु कहाँ हुई? अठारह में। कहाँ पर हुई? पंजाब में। तो कौन Governor General था जो पंजाब में मरा था? एलिगन फर्स्ट, अठारह सौ बासठ से तिरसठ। इसके बाद अगला आ गया governor general John Lawrence. John Lawrence जो Governor General था, इसका शासनकाल कब है? अठारह से अड़सठ तक था। और इसने क्या किया कि जैसे बताया कि अफगानिस्तान से इनका जो रिलेशन था अंग्रेजों का बड़ा गड़बड़ था, क्योंकि अफगानिस्तान से हम हमेशा तनातनी रही और अफगानिस्तान को लेके अक्सर यह असफल भी रहा, अफगान नीति अंग्रेजों की फेल मानी जाती है। तो इसने अफगानिस्तान के संबंध में अहस्तक्षेप की नीति को फॉलो किया, यानी अफगानिस्तान के मामले में कोई इंटरफेयर नहीं करना, ठीक। और उस समय के शासक शेर अली से उसने दोस्ती कर ली कि शेर अली से उसने बातचीत की। और इसी ने भारत और यूरोप के बीच समुद्री टेलीग्राफ सेवा शुरू हो गई कब? अठारह सौ पैंसठ। सोचिए अब तक जो टेलीग्राफ लाइन थी यानी तार बिछाए जाते थे, तो स्वेज नहर होते हुए भारत से यूरोप तक सोचिए इन सबों ने तार बिछा दिया था और समंदर में तार बिछा दिया था इन सबों ने। तार बिछा के समुद्री टेलीग्राफ सेवा क्या हो गई, यानी यूरोप से भारत में तुरंत मैसेजिंग हो सकती थी, ठीक। इसी के समय कैम्बेल के नेतृत्व में एक फेमाइन कमेटी, अकाल आया था तो उसी अकाल समिति का भी गठन हुआ। लॉरेंस ने भूटान को युद्ध में पराजित किया तथा उसके साथ संधि कर ली। तो भूटान के साथ किस Governor General ने संधि की थी? लॉरेंस ने, और उसने भूटान को क्या किया? पराजित कर दिया था।
अगला Governor General था मेयो। मेयो अट्ठारह सौ उनहत्तर से बहत्तर तक रहा और 1870 में इसी में लाल सागर से होकर तार व्यवस्था यानी अबॉर शॉर्ट हो गया था। इसी के समय अट्ठारह सौ बहत्तर में पहली बार कौन सा कार्य प्रारंभ हुआ? जनगणना का कार्य प्रारंभ हुआ, सेंसस। तो पहली जनगणना किसके समय हुई थी? मेयो के समय। हालांकि वो आ, दस साल वाली नहीं थी, लेकिन पहला इसी ने शुरू किया था। इसी ने अट्ठारह सौ बहत्तर में कृषि विभाग की स्थापना की। इसी के समय अट्ठारह सौ बहत्तर में पंजाब में कूका विद्रोह हुआ था। इस कूका के विद्रोह का नेतृत्व किया था राम सिंह कूका ने। किसने नेतृत्व किया? राम सिंह कूका ने। इसी ने अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना की। किसकी स्थापना की? मेयो कॉलेज में। और इसने बंबई और मद्रास में नमक कर में वृद्धि कर दी। ठीक। मेयो ने बजट घाटे को कम कर दिया तथा आयकर की दर को एक परसेंट से बढ़ा के ढाई परसेंट कर दिया। और यही Governor General था जिसकी भारत में हत्या हुई थी। ये अंडमान निकोबार गया था पोर्ट ब्लेयर, तो उस समय सर्वे का काम चल रहा था, तो वहाँ पर एक अफगान कैदी था, अफगानों से बड़ी दुश्मनी थी अंग्रेजों की, तो एक अफगान कैदी था, उसी ने सर्वे के दौरान छुरा भोंक के इसकी हत्या कर दी थी। तो कौन Governor General था जिसकी भारत में हत्या हुई थी? तो हत्या किसकी हुई थी? मेयो की। कहाँ पर? पोर्ट ब्लेयर में, सेलुलर जेल के समय हत्या हुई थी। और किसने मारा था? एक अफगान कैदी ने मारा था। तो अब तक तीन Governor General हो गए जिनकी भारत में मृत्यु हुई। एक तो कॉर्नवालिस था, वो मरा। इसके बाद जॉन लॉरेंस था, पंजाब में उसकी मृत्यु होगी तिरसठ में। और फिर इसका मर्डर हुआ था, मेयो की क्या हुई थी? हत्या। समझ गए? चलिए मेयो के बाद और भी कई सारे Governor General हैं, उसके बारे में आगे चर्चा करेंगे। डेली हम लोग शाम को इसी तरीके से मिलते रहेंगे, कुछ ना कुछ क्लास में आपको इतिहास के बारे में बताते रहेंगे। बने रहिए हमारे साथ, चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें। ठीक है, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू, गुड नाइट।